जय हिंद साथियों, इस चार्ट के माध्यम से आप सभी लोगों को बताने वाले हैं कि अभी तक Rrb Technician में किस जोन में कितना फॉर्म फिलअप हो चुका है। वहीं एक जोन ऐसा भी है जहां पे छिहत्तर हज़ार प्लस फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। सभी 21 जोन की बात करें तो 8.6 लाख प्लस फॉर्म पड़ चुके हैं। आज है छः अप्रैल, आज का लेटेस्ट अपडेट है। वहीं अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन भी ऑन कर ले ताकि आने वाले जितने भी अपडेट है आपको मिल सकें।
यदि आप railway के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो किरण का रीजनिंग वाला ये बुक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इसमें जितने भी अभी तक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हैं railway में उसको चैप्टर वाइज और टाइप वाइज इसमें असेंबल किया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है, क्योंकि क्वेश्चन के जस्ट नीचे आपको सॉल्यूशन मिल जाता है, यानी आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। और साथ में सॉल्व पेपर है, यहाँ पे सतासी सौ पचास प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। टीसीएस पैटर्न पर यह बुक आधारित है। और उसके बाद में आपको बता दें तो ALP, RPF SI, RPF constable, JE, group D, NTPC आदि एग्जामों में जितना भी क्वेश्चन पूछा गया है सभी को इसमें चैप्टर वाइज और टाइप वाइज असेंबल किया गया है। तो बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके वहां से बुक को बाई कर सकते हैं।
तो जैसा कि आप लोग ये चार्ट देख रहे हैं, इधर जोन दिया गया है, इधर टोटल वैकेंसी, दो अप्रैल का डाटा इधर है, छः अप्रैल का डाटा इधर है। तो सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे अहमदाबाद। अहमदाबाद में सात सौ इकसठ वैकेंसी है। यहाँ पे टोटल अगर बात करें आज तक फॉर्म फिलअप हो चुके हैं इकसठ हज़ार दो सौ बावन, यानी आज का जो लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पे इकसठ हज़ार दो सौ बावन प्लस फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। लेकिन वहीं दो अप्रैल की बात करें तो यहाँ पे पैंतालीस हज़ार फॉर्म फिलअप हुए थे, यानी चार दिनों के भीतर ही सोलह हज़ार के समथिंग फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। वहीं अजमेर जोन की बात करें तो यहाँ पे पाँच सौ बाईस वैकेंसी है। दो अप्रैल का बात करें यहाँ पे तो इकतीस हज़ार फॉर्म फिलअप हुए थे। वहीं छः अप्रैल की बात करें यहाँ पे तो पैंतालीस हज़ार दो सौ अस्सी फॉर्म फिलअप हो चुके हैं, यानी चौदह हज़ार के समथिंग फॉर्म फिलअप यहाँ इस जोन में भी हुए हैं। लेकिन अभी आप आगे और देखने वाले हैं, कुछ जोन ऐसे भी हैं बीस हज़ार, इक्कीस हज़ार, पच्चीस हज़ार के समथिंग फॉर्म फिलअप हुए हैं इन चार दिनों के भीतर में, ठीक है। तो वहीं बेंगलोर जोन की बात करें यहाँ पे वैकेंसी कम है, एक सौ बयालीस है, लेकिन यहाँ पे दो अप्रैल को अट्ठारह हज़ार फॉर्म फिलअप हुआ था, छः अप्रैल को यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। वहीं भोपाल की बात करें वैकेंसी ठीक ठाक है, चार सौ बावन यहाँ पे है, और वहीं पे दो अप्रैल की बात करें तो यहाँ पे चौबीस हज़ार छः सौ अड़तीस फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। लेकिन वहीं छः अप्रैल की बात करें तो छत्तीस हज़ार छः सौ अट्ठाईस फॉर्म फिलअप हो चुके हैं, यानी ये दो जोन है ये ऑन एवरेज चल रहे हैं। वहीं भुवनेश्वर भी ऑन एवरेज में है, यहाँ पे डेढ़ सौ वैकेंसी है, कम है वैकेंसी, तेरह हज़ार प्लस यहाँ पे फॉर्म फिलअप हुआ था दो अप्रैल तक का। और इधर आप छः अप्रैल यानी आज का डाटा देख रहे हैं तो बीस हज़ार तीन सौ छियासी प्लस फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। और वहीं बिलासपुर जोन की आप लोग देखिए तो यहाँ पे वैकेंसी ठीक ठाक है, आठ सौ इकसठ वैकेंसी है, और यहाँ पे दो अप्रैल तक चालीस हज़ार प्लस फॉर्म फिलअप हुए थे। लेकिन यहाँ पे बात करें आज का तो यहाँ पे साठ हज़ार हो चुका है, यानी कि बीस हज़ार प्लस यहाँ पे फॉर्म फिलअप हुए हैं। तो ये जोन जो है बिलासपुर, इसका चर्चा नहीं हो रहा था। गुवाहाटी, चेन्नई और उसके बाद में मुंबई और इधर आपका अहमदाबाद, इन सभी जोन का चर्चा हो रहा था। लेकिन ऐसे में लोग अपना दिमाग लगाए कि अभी बिलासपुर का चर्चा नहीं हो रहा है और वैकेंसी भी यहाँ ठीक ठाक है, तो वहाँ पे ज़्यादा फॉर्म गिरना स्टार्ट हो गए और ज़्यादा यहाँ पे गिर गए हैं फॉर्म। लेकिन अभी आप इस वीडियो के माध्यम से अभी आप सभी जोन के बारे में जानने वाले हैं कि कहाँ पे क्या सिचुएशन है।
वहीं यहाँ पे चंडीगढ़ की बात करें हम लोग तो 111 यहाँ पे वैकेंसी है और यहाँ पे भी ऑन एवरेज चल रहा है, यानी आज का जो डेटा है इक्कीस हज़ार पाँच सौ अड़तीस फॉर्म फिलअप हो चुका है। वहीं चेन्नई की बात करें तो वैकेंसी यहाँ पे आठ सौ तैंतीस है और यहाँ पे जो फॉर्म फिलअप हुआ है दो अप्रैल तक तीस हज़ार प्लस था और यहाँ पे छः अप्रैल की बात करें तो यहाँ पे पचास हज़ार प्लस हो चुका है, यानी कि आप लोग देख रहे हैं बीस हज़ार के समथिंग यहाँ पे भी फॉर्म पड़े हैं, यानी कि फॉर्म का संख्या यहाँ पे भी बढ़ा। और वहीं हम लोग गोरखपुर जोन की बात करें तो गोरखपुर में 205 वैकेंसी है। यहाँ पे जो है 2 अप्रैल तक का बात करें 18,000 प्लस फॉर्म पड़े थे, लेकिन वहीं पे इसका डबल हो गया सिर्फ चार दिन में। चार दिन में इसका डबल हो गया, लेकिन अभी आज पूरा दिन पड़ा हुआ है। आज सुबह वीडियो डालें, अभी पूरा दिन, आज कल परसों तीन दिन और बाकी हैं, यानी इन तीन दिनों में इसका भी डबल हो सकता है, ठीक है। तो इधर फॉर्म बहुत ज़्यादा पड़ेंगे, जैसा कि इन चार दिन के भीतर बहुत ज़्यादा फॉर्म पड़ेंगे, वैसे आगे भी पड़ेंगे, ठीक है। वहीं गुवाहाटी जोन की बात करें तो यहाँ पे जो है वैकेंसी 624 है और ये जो है ये ऑन एवरेज वैकेंसी यहाँ था, तो ऑन एवरेज वाला भी जोन था, थोड़ा दूरी पे भी था, लेकिन वहाँ पे भी फॉर्म का जो सिलसिला है वही है, तीस हज़ार था, लेकिन चार दिन बाद यहाँ पे इक्यावन हज़ार छः सौ इकतालीस हो गया, यानी यहाँ पे भी इक्कीस हज़ार के समथिंग यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, ठीक है। यानी गुवाहाटी जोन में काफ़ी ज़्यादा फॉर्म पड़े हैं। और वहीं जम्मू श्रीनगर की बात करें तो दो सौ इक्यानवे यहाँ पे वैकेंसी है। अगर यहाँ की हम लोग बात करें तो तेईस हज़ार छः सौ अस्सी यहाँ पे दो अप्रैल तक का फॉर्म फिलअप था, लेकिन वहीं आगे अगर हम लोग देखते हैं यहाँ पे तो बत्तीस हज़ार सात सौ उनचास हो चुका है, यानी यहाँ पे बात करें तो ऑन एवरेज ही चल रहा है नौ दस हज़ार, ठीक है। वहीं कोलकाता जोन की बात करें तो पाँच सौ छः वैकेंसी है, लेकिन यहाँ पे छब्बीस हज़ार था और पैंतीस हज़ार हो गया, ये भी ऑन एवरेज है। वही मालदा जोन की बात करें तो दो सौ पचहत्तर वैकेंसी था और यहाँ पे सत्रह हज़ार से तीस हज़ार हो गया, यानी कि तेरह हज़ार यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, तो ये भी ऑन एवरेज है, ठीक है। लेकिन वहीं मुंबई जोन की बात करें तो यहाँ पे सबसे अधिक वैकेंसी है बारह हज़ार चौरासी। अगर यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कि दो अप्रैल तक का डेटा पचपन हज़ार नौ सौ दो, लेकिन वहीं छः चार दिन बाद यानी छः अप्रैल को देखते हैं तो यहाँ पे पचहत्तर हज़ार सात सौ तीस हो गया है, यानी जिस हिसाब से यहाँ पे वैकेंसी है उस हिसाब से फॉर्म नहीं पड़े हैं, चार दिन में बीस हज़ार ही इंक्रीमेंट हुआ है, यानी कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि सिर्फ बीस हज़ार, लेकिन कुछ जोन ऐसे जहाँ पे इक्कीस बाईस हुए हैं, तो इस हिसाब से यहाँ पे तो पचासी नब्बे हो जाना चाहिए था, ठीक है। तो मुंबई ऑन एवरेज अभी चल रहा है। मुजफ्फरपुर की बात करें, लेकिन ये आप देखेंगे कि मुंबई एक लाख प्लस हो जाएगा, ठीक है, एक लाख बीस हज़ार तीस हज़ार के समथिंग हो जाएगा डेट खत्म होते होते, ठीक है। और वहीं मुजफ्फरपुर की बात करें तो एक एक सौ तेरह यहाँ पे पोस्ट है, अट्ठारह हज़ार पैंतीस यहाँ पे वैकेंसी है और वहीं पे तीस हज़ार चार सौ सड़सठ यहाँ पे फॉर्म पड़ चुके हैं, यानी ऑन एवरेज ये भी चल रहा है। अगर पटना जोन की बात करें तो 221 यहाँ पे वैकेंसी है, अट्ठारह हज़ार पाँच सौ तीस यहाँ पे फॉर्म फिलअप हो चुका था दो अप्रैल तक, और अभी आज का बात करें यहाँ पे तो इकतीस हज़ार पाँच सौ इकतीस हो चुका है, यानी कि अगर इस जोन की बात करें तो ऑन एवरेज भी ये चल रहा है, ठीक है। और वहीं हम लोग बात करने वाले हैं प्रयागराज की, ठीक है। तो प्रयागराज में यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन सौ अड़तीस यहाँ पे वैकेंसी है और यहाँ पे बाईस हज़ार बाईस हज़ार यहाँ पे देख सकते हैं, बाईस हज़ार पाँच सौ अड़तालीस फॉर्म फिलअप हुआ था, लेकिन वहीं चार दिन बाद यहाँ पे तैंतीस हज़ार सत्तावन फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। वहीं अगर रांची जोन की हम लोग बात करें तो रांची जोन की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तेईस हज़ार सात सौ सैंतालीस फॉर्म फिलअप हुए थे, लेकिन चार दिन बाद यानी आज का जो लेटेस्ट डाटा है यहाँ पे पैंतीस हज़ार नौ सौ इकतालीस फॉर्म फिलअप हो चुके हैं, यानी ये भी ऑन एवरेज है। सिकंदराबाद की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे वैकेंसी ठीक ठाक है चार सौ सतहत्तर। यहाँ पे अगर बात करें तो तीस हज़ार पहले था और अब पचास हज़ार हो चुका है, यानी कि यहाँ पे मान के चलिए कि बीस हज़ार ज़्यादा फॉर्म फिलअप हुए हैं। वहीं सिलीगुड़ी की बात करें तो यहाँ पे सबसे कम वैकेंसी है, ग्यारह हज़ार हुआ था, बीस हज़ार हो गया है, यानी सिलीगुड़ी में भी ज़्यादा फॉर्म पड़ गए हैं वैकेंसी के हिसाब से। वहीं तिरुवनंतपुरम की बात करें तो दो सौ अठहत्तर यहाँ पे वैकेंसी है, पंद्रह हज़ार था यहाँ पे दो तारीख का, और यहाँ पे आज छः तारीख है, यहाँ पे हो चुका है चौबीस हज़ार सात सौ चालीस, यानी यहाँ पे भी ज़्यादा फॉर्म पड़ चुके हैं। अगर हम लोग बात करें वहीं पे कि दो अप्रैल तक का यहाँ पे जो डाटा है 5.3 लाख प्लस फॉर्म पड़े थे, लेकिन वहीं आज आप देख रहे हैं 8.6 लाख प्लस फॉर्म पड़ चुके हैं, यानी ये खत्म होते होते मान के चलिए 12 लाख के अप्रोक्स फॉर्म पड़ेंगे टोटल, ठीक है। एक मोटा मोटी अनुमान लग गया है। और ये जो डेटा आप देख रहे हैं ये अप्रोक्स है, एक दो हज़ार इधर उधर होता रहता है, ठीक है, क्योंकि फॉर्म पड़ते रहते हैं, उससे ज़्यादा इधर उधर नहीं होने वाला है, लेकिन आपको एक सटीक आइडिया लग गया है कि किस जोन में आपको फॉर्म फिलअप करना है। तो जो भी डाटा था आप तक ज़रूर शेयर किए हैं, आप लोग भी सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जो भी आपका क्वेरी है आप लोग बिल्कुल कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। और यहाँ पे अगर बात करें हम लोग की टोटल वैकेंसी कितना आया है इस बार, तो इक्यानवे मतलब नौ हज़ार एक सौ चौवालीस वैकेंसी आए हैं इस बार, ठीक है। और जो डाटा आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ना मेरे कहने से ना किसी और के कहने से, बार बार वीडियो में यही कहते हैं, आप अपने हिसाब से फॉर्म फिलअप करिए, डाटा आपके लिए उपलब्ध है। जो आपका ट्रेड है चले जाइए चैनल पे, सभी ट्रेड का हम वीडियो डाल दिए हैं, ट्रेड आप चेक करिए, कैटेगरी चेक करिए और उसके बाद में आप कितना फॉर्म फिलअप हुआ है ये भी आप चेक कर लीजिए और आप सही जोन चूज करके फॉर्म फिलअप कर दीजिए, क्योंकि अब लास्ट समय चल रहा है, अब ज़्यादा समय नहीं बचा है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.